नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज जो हम कहानी देखने वाले हैं दोस्तों, वो एक सच्ची कहानी है। ये जिस इंसान की कहानी है उसका नाम है निकोलस। निकोलस हमसे ये कहते हैं कि उनको बेसबॉल, जो बेसबॉल होता है खेलना, वो बहुत ही ज़्यादा पसंद था। और एक दिन बेसबॉल का मतलब बैट से जैसे वो मारते हैं बॉल, वो इतनी ज़ोर से उनकी तरफ आई को उनको मतलब संभलने का मौका ही नहीं मिला। और जो गेंद थी दोस्तों, वो ज़ोर से उनको मतलब उनके सिर को ही लगी और वो निकोलस नीचे गिर गए। निकोलस ये कहते हैं कि उनको मतलब इतना ज़ोरदार वो फटका लगा था दोस्तों कि उनको मतलब लगा कि अब मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। और उसके बाद निकोलस हमसे ये कहते हैं कि मतलब वो बेहोश ही हो गए, उनको पता ही नहीं चला कि आखिर मतलब दो एक दो सेकंड में ही क्या ये घट गया उनके साथ। और निकोलस हमसे ये कहते हैं दोस्तों कि उन्होंने अपने आप को बाद में एक अलग ही दुनिया में पाया। वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अंधेरा था दोस्तों पहले तो, और निकोलस थोड़ा सा मतलब घबरा रहे थे कि ये कौन सी दुनिया में मैं आ गया, अगर मैं मृत्यु मतलब मेरी हुई है तो मैं यहाँ पर ज़िंदा कैसे हूँ, उनको समझ नहीं आ रहा था इन सारी चीज़ों को लेकर। और बाद में वहाँ पर मतलब दोस्तों पूरी तरीके से प्रकाश हो गया और वहाँ पर वहाँ का जो वातावरण था वो बहुत ही सुंदर, मतलब सुनहरा जैसे उन्होंने कहा है, जैसे गोल्डन रंग का एक बहुत ही सुंदर वातावरण वहाँ पर हो गया। और बाद में निकोलस हमसे ये कहते हैं कि उनको पीछे से किसी ने मतलब छुआ और बाद में जब उन्होंने पलटा तब उन्होंने ये देखा दोस्तों कि वहाँ पर उन्होंने अपने पिताजी को देखा। निकोलस ये कहते हैं कि दो साल पहले उनको पिताजी मतलब उनके पिताजी उनको छोड़कर चले गए थे। और निकोलस ये कहते हैं कि उनके पिताजी के साथ इतने अच्छे रिश्ते भी नहीं थे, लेकिन आज कहीं ना कहीं जो पिताजी उनको दिख रही है तब दिख रहे हैं, तब उन्होंने ये देखा कि उनके मतलब चेहरे पर या उनके आँखों में निकोलस के लिए बहुत ही ज़्यादा प्यार था। और वो ऐसा प्यार था दोस्तों जैसे पृथ्वी पर कोई मतलब कोई हमसे प्यार समझो इंसान करता नहीं है, फिर भी वो मतलब नाटक कर रहे हैं दिखाने का, तो हम समझ सकते हैं कि ये तो नाटक कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर उनके अच्छे रिश्ते नहीं हैं, लेकिन असल में उनके पिताजी के दिल में उसके लिए प्यार जो था वो वहाँ पर दिख रहा है। और वो ऐसा प्यार था दोस्तों जहाँ पर वो ज़रा भी नाटक नहीं कर रहे थे और सच हमें पता चल रहा था कि हाँ वो एक सच्चा प्यार है, वहाँ पर वो नाटक नहीं कर रहे या फिर वहाँ पर कोई नाटक कर ही नहीं सकता। तो इस तरीके से ये सारी बातें हुई निकोलस के साथ। और निकोलस बाद में हमसे ये कहते हैं कि उसके पिताजी ने निकोलस का ये कहा कि तुम्हें अपने जीवन में क्या करना है, तुम्हें अपने जीवन में किस तरीके से आगे बढ़ना है, तुम्हें अपने जीवन में आखिर क्या चाहिए। निकोलस ये कहता है कि वो बहुत ही ज़्यादा थोड़ा सा स्वार्थी इंसान था या फिर थोड़ा सा गुस्सेल टाइप का इंसान था, लेकिन आज जब उनके पिताजी उसको कुछ पूछ रहे तब निकोलस ये कहने लगा कि मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ, मैं एक अच्छी आत्मा बनना चाहता हूँ, मैं ऐसा ही कुछ जीवन में करना चाहता हूँ जिससे लोगों को कुछ खुशियाँ मैं दे सकूँ या फिर अपने आत्मलोक के सफ़र में मैं एक अच्छी मतलब आत्मा बन सकूँ। निकोलस ये कहते हैं दोस्तों कि ये जो सारी बातें हैं वो एक आध्यात्मिक भी इंसान नहीं थे, बल्कि वो थोड़े से स्वार्थी और गुस्सेल टाइप के इंसान थे। वो हमेशा अपने मतलब इर्द गिर्द जो लोग होंगे, उनके जो करीबी लोग हैं, उन पर मतलब आवाज़ ही चढ़ाकर बात करते थे। वो ऐसे समझते थे कि जैसे हर एक इंसान उनका नौकर है, लेकिन आज जब पिताजी उनको कुछ पूछ रहे तब इनके जो जवाब है वो एकदम अलग से मतलब दे रहे हैं। और उसके पिताजी ने भी यही कहा कि तुम मतलब आज एक आत्मा के स्वरूप में हो, इसलिए तुम इस तरीके से कह रहे हो बेटा, लेकिन तुम्हारा जो मूल स्वभाव है पृथ्वी का वो थोड़ा सा अलग है, इसलिए तुम वहाँ पर इन सारी चीज़ों को मतलब इन सारी चीज़ों के महत्व को नहीं जानते, इसलिए तुम्हें अपने आप को समझने की कोशिश करनी होगी और ऐसा कुछ भी नहीं करना कार्य जिससे तुम्हारी आत्मा को बुरा लगे, क्योंकि अगर तुम पृथ्वी पर एक बुरे इंसान बन के रहोगे तो इसका पछतावा जो है वो तुम्हें खुद ही ज़्यादा होने वाला है, तुम्हारी आत्मा को होने वाला है। और इन सारी चीज़ों को निकोलस बहुत ही अच्छे से समझ पाया और वो ये भी समझ पाए कि आखिर पिताजी ने ऐसे ही सवाल मुझे यहाँ पर क्यों पूछे। और निकोलस ने कहा कि हाँ पिताजी, मैं मतलब अपने जीवन में एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करूँगा, मैं वो कर्म नहीं करूँगा जो मेरा मन मुझसे कहता है, मैं वो कर्म करूँगा जो मेरी आत्मा मुझसे कहती है। और निकोलस ने कहा कि मैं ऐसा ही करूँगा पिताजी। और उसके बाद उसके पिताजी ने कहा कि अभी फिर से तुम्हें पृथ्वी पर जाना होगा, क्योंकि तुम्हारा बहुत ज़्यादा मतलब तुम्हारे बहुत साल हैं अपने जीवन को पूरे करने के लिए, तुम्हारा जो जीवन कर्तव्य है तुम बहुत ही अच्छे से पूरा कर सकोगे बेटा, मुझे तुम पर मतलब भरोसा है, तुम एक मतलब अच्छा इंसान हमेशा बनने की कोशिश करना, मेरा जो आशीर्वाद है, मेरा जो प्यार है वो हमेशा तुम पर ऐसे ही बना रहेगा, तुम ज़रा भी चिंता मत करना। निकोलस ये कहते हैं कि ये बातें सुनने के बाद उनको बहुत ही ज़्यादा खुशियाँ मिली और निकोलस ने मतलब कहा कि हाँ ठीक है पिताजी। और उसके पिताजी ने मतलब कहीं ना कहीं निकोलस की आत्मा को एक मतलब परमिशन दिया कि वो फिर से पृथ्वी पर जाए। और निकोलस बाद में ये कहते हैं कि वो फिर से पृथ्वी पर लौट आए। और जब वो लौट आए दोस्तों तब उन्होंने अपने आप को अस्पताल में देखा कि उनके कि उनके उनके सिर में मतलब बॉल लगा था। और निकोलस ये कहते हैं दोस्तों कि बाद में मतलब बहुत दिन लगे उनको ठीक होने में और उनका मतलब थोड़ा सा एक ऑपरेशन भी करना पड़ा था, लेकिन निकोलस उससे भी मतलब बहुत ही अच्छे से बाहर आए, वो ऑपरेशन भी बहुत ही अच्छे से हो गया और बाद में कुछ महीनों के बाद वो पूरी तरीके से ठीक हो गए। निकोलस ये कहते हैं कि वो मतलब जब बॉल लगा था वो अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़ा मतलब बोलते हैं ना करवट लेने के लिए वो पल आया था उनके, और वो आज बहुत ही शांत इंसान बन गए हैं और जितना हो सके वो लोगों से अच्छे से ही बात करते हैं। सब लोग यही कहते हैं कि वो कितने बदल गए हैं उस मतलब अपघात के बाद, लेकिन उनको वो खुद जानते हैं कि कहीं ना कहीं ये जो सबक था वो उनको सीखना था, इसलिए ये सारी चीज़ें उनके साथ हुई। तो ऐसा जो इंसान है दोस्तों, ये जो निकोलस की कहानी है कहीं ना कहीं हमें यही सिखाती है कि अगर हम किसी के साथ कुछ बुरा बर्ताव करते हैं या फिर किसी को दुख देते हैं, किसी पर गुस्सा करते हैं, तो ये जो ऐसी चीज़ें हैं वो हो सकता है कि कुछ पल के लिए उस इंसान को दुख दे, लेकिन जब हम आत्मा के स्वरूप में होंगे तब ये सारी जो चीज़ें हैं, हमारे जो बुरे कर्म हैं जिसके वजह से किसी को दुख मिला, ये हमें ही ज़्यादातर दुख देने वाले हैं। इसलिए हमारे हाथों से ऐसा कुछ भी हमें कर्म नहीं करना दोस्तों जिससे मतलब हमें ही कल बुरा लगे। तो इस तरीके से अच्छा कर्म ही करके हमें अपने जीवन में आगे बढ़ना होगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है।
जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और 10 ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।